नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका विनितास बालकनी गार्डन में दोस्तों आजकल तीन दिन से मौसम बहुत खराब चल रहा है धूप नहीं निकल रही है तो ऐसे मौसम में हमारे पौधों की मिट्टी जल्दी नहीं सूपती है तो उसके लिए हम बात करेंगे कि उसके लिए हमें क्या करना चाहिए तो बने रहे है मेरे साथ देखते रहे है ये गुल्दावदी देखिए अभी इसके बर्ड्स खेले हुए नहीं है पूरे नहीं खिले अभी दीरे दीरे खिलेंगे ये सर्दी जाने तक इस पौधे पर बने रहेंगे ये मेरा दूसरा पिछले साल का गुल्दावदी है जसमें फ्लावरिंग हो चुकी है और जादा दिन नहीं हुए है अभी ये है हमारा रेनोकुलस इसके फ्लावर बहुत प्यारे लगते हैं ये देखिए इसका नाम मुझे नहीं ध्यान आ रहा है ये भी इसका नाम भी मुझे नहीं पता आपको पता हो तो प्लीज बताएगा ये देखिए मैंने इसकी गुडाई कर दी थी सभी की गुडाई करते रहना चाहिए सभी प्लांट्स की गमलों की जिससे मिट्टी अगर मौसम खराब भी है तो भी मिट्टी सूखती रहती है टाइम से एर सर्कुलेशन बना रहता है जड़ों को भी हवा मिलती रहती है अगर हम गुडाई टाइम से करते रहते हैं अभी सर्दी के प्लांट्स में तो हमें 15-15 दिन में या हफ्ते में एक बार गुडाई करनी चाहिए जिससे मिट्टी सूखती रहती है देखिए कितने धुंद आज दोपेहर दो बजे तक धुंद थी और उसके बाद जाके सूरज थोड़ी देर के लिए धूप निकली थी हमेशा चोड़े गंबलों में प्लांट्स लगाने चाहिए जिससे गुडाई के लिए हमारे लिए जगे बच्ची हो मैंने इस गंबले में तीन प्लांट्स लगाए हुए है बहुत अच्छी तरह किसी गुरू कर रहे हैं इन प्लांट्स सबी प्लांट्स की गुडाई करनी चाहिए कोई भी प्लांट ऐसा नहीं है जिसमें हमें बस टर्टल वाइन उसमें स्पेस ही नहीं बचता है कुछ टाइम में जिससे हम उसमें की गुडाई कर सके तो हमें हमिशा moisture उसमें बनाना चाहिए, स्प्रे करते रहना चाहिए, पानी का क्योंकि उसके मिट्टी पूरी तरह से नहीं सूखनी चाहिए ये देखे, मिट्टी अभी अच्छे से नहीं सूखी है, मेरी थोड़ी सी बुरबुरी सी हो रही है तो आज मैं सारे प्लांट से सारे गम्लों में गुडाई करूँगी मिट्टी की और फिर कल इस सभी में पानी दूँगी और खाद आपको पता है सर्दियों में सर्दों की खली का लिक्विड देना चाहिए तो मैं तो सर्दों की खली वर्मी कमपोस्ट और अपने घर की घाजों में बनाती हूँ सबजियों के छिलकों फ्रूट के छिलकों से वो और एक मुठी उसमें डाल देती हूँ और आपको पानी की खली यह सारी चिज़ें भेकोकर रगती हूँ तीन चार दिन के लिए और फिर उसमें जब देना होता है तो सीवीड की आदा धकन या एक धकन उसमें डाल कर फिर पानी को उसमें से आदा गिलास लेकर और एक बाल्टी में आप मिक्स कर दीजे और फिर सारे पौदों में आप दे दीजे अच्छे से जितना आपको पानी देना है वो सारा आप दे सकते हैं अच्छे से जब तक नीचे से ना निकले हमेशा जब भी पानी देते हैं हम पौदों को तो बहुत अच्छे से देना चाहिए जिससे फिर बाद में मिट्टी जब भी सूकती है फिर दुबारा तब ही देना चाहिए इससे पौदे बहुत अच्छे से ग्रू करते हैं मैं क्योंकि कम देकर भी मैंने देखा है कि पौदों को थोड़ा थोड़ा पानी देती हूँ तो कभी पहले मैंने सारे एक्सपेरिमेंट कर रखें थोड़ा थोड़ा पानी देती हूँ अच्छे से पानी देना है गंबले में कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिन में हमें थोड़ा बत पानी देना बढ़ता है जैसे बालसम बालसम को हमें एक दिन भी पानी नहीं देते हैं तो अगर उसकी उपर की मिट्टी सूख जाती है तो पत्या मुर्जा जाती है और वो पत्या कभी भी सही नहीं हो पाती है क्योंकि वो सूख कर ज़र जाती है फिर दीरे दीरे पूरा प्लांट स्ट्रेस में चला जाता है और खतम हो जाता है मेरे पास दो प्लांट थे बाल्सम की और फिर एक मेरा खराब हो गया इसी कारण से और दूसरा अभी चल रहा है तो उसमें हमेशा थोड़ा थोड़ा पानी डालते रही है और जब आपको लगे कि बहुत अच्छे से मिट्टीस के सूखरी है तो आप बहुत अच्छे से उसम जड़े अगई है तो इसमें जड़े आ गई है सिर्फ रखा था मैंने हलका सा मिट्टी से नीचे नीचे का हिस्सा ढग तो देखे अच्छी जड़े आ गई मैं इसको एक बर दूसरे गंबले में लगाती हूं और फिर इसे जब थोड़ा सा बढ़ा हो जाएगा है तब मैं मैं से अलग से लगा दूँगे अब मिट्टी के अंदर लगाऊंगी थोड़ी सी जड़े अंदर चले जाए जिससे इसके अच्छी ग्रूथ होगी यहाँ पर धूप आती रहती है और यह नीचे की तरफ है तो इसको जादा धीस धूप नहीं लगीगी का तो मेरे गेंदे के प्लांट्स की पत्या अचानक सूखने लगती है पता नहीं गेंदे के प्लांट बहुत अच्छे से चलते नहीं जबकि पूरा ध्यान रगती हूं में वाटरिंग भी अच्छे से पता नहीं, नहीं चलते हैं यह देखे, सूरज देवता देखने लगे हैं थोड़े-थोड़े से दर्शन दे दिया आज सूरज ने यह देखे, मेरा रोज प्लांट है यह इसकी मिट्टी देखे, सूख रही है अगर नीचे उंगली डालने पर नहीं चिपकती है इसका मतलब अब इसे प्लांट को पानी की जरुरत है तो हमें पानी दे देना चाहिए अभी मैं गुडाई कर रही हूँ यह देखे, हिबिसकस इसकी मिट्टी भी सूख चुकी है सभी में अच्छे से वाटरिंग करूँगी यह गुल्दावदी जिसकी कटिंग कर दी थी फ्लावरिंग हो चुकी है एक बार इस गुल्दावदी की यह दिके कल्या आ रही है पड़ी हो रही है दीरे दीरे बहुत टाइम लगता है यह दूसरा गुल्दावदी का प्लांट है इसको निचे उतार कर मुझे गुड़ाई करनी पड़ेगी मेरा हाथ अच्छे से नहीं जा रहा रहा है इसमें इनमें खात भी देंगे हम क्योंकि मैंने उस च्अटिंग कर दी थी इनकी और अब हम इसमें आज गुडाई करकर के खात देंगे मैं इसमें दिखाती हूँ आपको क्या दूंगी अभी कैसे बनाऊंगी इसकी खात का मिक्श्चर देखे यह है वर्मी कंपोस्ट वर्मी कंपोस्ट है यह दो मुठ्धी लेली मैंने यह मैं तीनों गंपलो में डालूंगी और भी गंपलो में डालूंगी कि और काद मिक्स कर केसमें यह यह डी एपी कुछ दाने डी एपी के नीम की खाली है यह तीनों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें एक तरफ से जगे बनाकर मिट्टी हटाएं और यहां पर खाद डाल देंगे हम एक गंपले के हिसाब से खाद डालनी है दो तीन चमच हम इसमें डालेंगे एधर और फिर थोड़ा उस तरफ डालेंगे क्योंकि डी एपी भी हमने डाली पहली बार में डी एपी यूज कर रही हूं मैंने इसके पहले कभी भी केमिकल ख कर देती हूं मैं थोड़ी दिर बात करूंगी अभी मैं सभी प्लांट्स की गुड़ाई कर देती हूं और यहाद डाल देती हूं जिसमें गुड़ाई कर दिया यह मेरा रोस प्लांट है इसमें फंगस लग चुकी है इसमें स्प्रे करूंगी मैं अभी धूप नहीं निकल रही है इसलिए मैंने 2-3 दिन से स्प्रे नहीं किया है अच्छी ग्रोध के लिए गुल्दावदी में अभी इस खाद की बहुत जरूरत है और बहुत एहमियत भी है तो हमें जितने भी गुल्दावदी के हमने कटिंग की होगी हमें उसमें ये डालेंगे अगर खाद तो बहुत अच्छी ग्रोध होगी अगर आपके पास घूबर की खाद बनी होई हो तो वो जरूर मिक्स करिएगा क्योंकि उसमें नाइट्रोजन बहुत होता है तो बहुत जल्दी इसमें नई नई पत्तियां आएंगी और ये आएंगे मुझ होने आएंगे टो किर मैं पत्तियां में आएंगे तो बहुत को शचेव सोचेय को जेड़मे से लिए जू इड़ मिक Paci बिर टेत्रोजन आएंगे ये को शिवे और मेंद जिप ऊहर के थाओन आएंगे के औरीन आएंगे हो खादी से bizimयास-धंश्य तो कर दो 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 करी कअ कर दो कि अरभ दो य怕 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो एक दो कर दो extrem Way कर दो कर दो कर दो ढने कर दो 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 कुछ प्लांट्स की गुडाई कर दी है मैंने यह देखिए कितने अच्छी फ्लावरिंग हो रही है मैंने कुछ प्लांट्स में तो पानी डाल दिया है जिनकी मिट्टी ज्यादा सुखी हुई थी और जिनकी थोड़ी कम सुखी हुई थी नमी थी थोड़ी बहुत तो उनमें मैं कल वाटरिंग करूँगी और अभी कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जो छोटे प्लांट्स हैं उनमें आप जो मेरे छोटे प्लांट्स हैं आपके भी अगर छोटे छोटे जो प्लांट हो जो अभी ग्रोथ करना जिनमें लीफी ग्रोथ होनी है जो छोटे प्लांट है तो उनमें आप डी एपी के गंबले के उस हिसाब से आप DAP के कुछ दाने डाल सकते हैं, अब ही मैं आपको दिखाऊंगी, कुछ मेरे चोटे गंबले हैं, मैं कुछ DAP डालूंगी, चोटे-चोटे गंबलों में दो-थीन दाने आप डाल सकते हैं, और अगर वो 7-8 इंच का गंबला है, अगर आपका, तो आप उसमें 7-8 दाने डाल सकते हैं, इंच के हिसाब से जितने इंच का आपका गंबला है, उतरे ही DAP के दाने आप डाल सकते हैं, नुकसान नहीं होंग क्योंकि मैंने दो कमलों में पहले एक्सपेरिमेंट करके दिखा था, तो अच्छा कोई नुकसान नहीं हुआ उस पौदे को, तो मैंने अब आपके साथ ये बाकी के अपने प्लांट्स में भी यूज किया है उसे और आपके साथ शेयर भी किया है, ये देखे, आपके साथ मैंने ये शेयर किया था, प्लांट्स जब मैं लगकर आई थी, कितने चोटे-चोटे प्लांट्स से, अब देखे, कितने सारे फ्लावर किल रहे हैं, ये देखे, कलर ही चेंज हो जाता है, पुराना फ्लावर होती ही, इसमें भी बहुत अच्छी इसमें भी देखे चार और भी कलिया भी आई हुई इसमें बहुत सरी ये भी बहुत जल्दी बढ़ा हो गया मेरे दो-तीन प्लांट इस पर मर गए पिटुनिया के पिछले साथ तो मेरे सारे प्लांट्स बहुत अच्छे से चले थे देखे मैंने इसको टांग दिया उपर इसमें मैंने वाटरिंग भी कर दी है खाद दाली थी मैंने इसकी मित्टी सुखी हुई थी अच्छे से वाटरिंग कर दी और इसमें भी इसकी मित्टी बिल्कुल सुखी हुई थी दोनों मैंने चेक किया था ये देखे ये मेरे चोटे इसमें भी अभी तक फ्लावरिंग नहीं हुई है तो इसमें मैं कुछ दाने डी एपी की डालूंगी देखते हैं क्या असर होता है अगर जल्दी ही फ्लावरिंग होती है कुछ भी चेंज़ आते हैं मैं अपके सब चेयर करूंगी फिर आप अपने प्लांट में डाल सकेंगे मैं आती है जूटे-जूटे गलास मिटी के इसमें पानी ज्यादा नहीं होना चाहिए इसे करें इसमें मिटी के घंलों में ही लगाए तो आप मिटी के अगर लगाते है तो उसमें बहुत अच्छे से वाटरिंग करें और मिट्टी जब सूखती है तो उसमें आपको पता चलता है कि हां मिट्टी सूखी है क्योंकि नीचे के मिट्टी के हाल भी उपर की जैसे ही होते हैं तो आपको दिकत नहीं होती है दिखिए मनें कट्टिंग्स लगाए थी बहुत अच्छे से चल रही है कि युडरिंग्स लगिव लगे समय संभापने के रही है कि युडरिंग्स लग दीचे से जैसे जार्फिए मनें कीट्टी का श्रूव लेगी तो आपको च्रूथ क्म बहुत नहीं होती एना के पताफ्टी नहीं है कर दो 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 चलिए देखते हैं और भी फ्लावर्स जो आज खिलेवे हैं हमारे गार्डन में आप मुझे बताएए का मैंने ये अलग तरीके से जमाए थे अभी और थोड़े पहुत चेंजिस करने हैं यहां इस जगे पर एक वाइट वाला कंबला थोड़ा आगे रख दिया मैंने कुछ ध्यान नहीं था अब मैं एसे वापस इ कि देखें सूरज दूप निकली है थोड़ी पर यह कुछ समय के लिए ही निकलती है आदे गंटे से जादा दूप नहीं रहती अभी आज सुबह दो बजी तक दूंद थी फिर भी इन प्लांट्स को खास फरक नहीं पड़ा है लेकिन जिनके छत खुली हुई है जिनके गार्डन है उपन गार्डन है अभी बारिश हुई थी या ओस इतनी ज़्यादा दूंद होती है ओस पड़ती है उससे प्लांट्स की पत्यां खराब हो जाती है फंगस लग जाता है उनमें कलंच वगेरा मैंने एक वीडियो देख